लोकसभा चुनाव में इस बार राजस्थान के सात विधायकों ने चुनाव लड़ा, जिसमें से पाँच विधायकों ने विधायक से सांसद बनने का सफ़र तय किया। इसके चलते राजस्थान विधानसभा की पाँच सीटें खाली हो गई, जिस पर नवंबर में उपचुनाव हो सकते हैं। इसे लेकर सभी राजनीतिक पार्टियाँ तैयारी में जुट गई है। नमस्कार, मैं शेख जूही, आप देख रहे हैं The Nagari News. वहीं पहली बार बहुजन समाजवादी पार्टी भी उपचुनाव में मैदान में उतरने वाली है, जिससे मुकाबला त्रिकोणी और दिलचस्प होने वाला है। इन पाँच सीटों पर टिकटों को लेकर अलग अलग तरह के कयास लगाए जा रहे हैं। हाल ही में राजस्थान उपचुनाव को लेकर भाजपा की बैठक हुई, जिसमें इन पाँच विधानसभा सीटों पर चिंतन और मंथन हुआ। कयास लगाया जा रहा है कि बीजेपी इस बार किसी को भी ऐसे ही टिकट नहीं देगी, बल्कि संगठन में काम करने वाले और पुराने चेहरों को तवज्जो देगी। वहीं देवली उनियारा खींवसर में पुराने ही प्रत्याशियों पर पार्टी दाव लगा सकती है। इन सीटों पर जातिगत समीकरण को देखते हुए तैयारी चल रही है। अगर बात करें देवली उनियारा की तो टोंक सवाई माधोपुर से सांसद का चुनाव जीते हरीश मीणा के बाद देवली उनियारा विधानसभा सीट खाली हो गई है, जिस पर भाजपा विजय बैंसला या सोमिया गुर्जर को चुनाव लड़वा सकती है। वहीं कांग्रेस किसी मीणा कैंडिडेट को टिकट दे सकती है। वहीं अगर बात करें राजस्थान विधानसभा उपचुनाव की सबसे हॉट सीट माने जाने वाली नागौर की, तो नागौर से hanumanbeniwal ने लोकसभा का चुनाव जीता। अब बीजेपी खींवसर से रेवत राम डांगा या ज्योति मिर्धा को मैदान में उतार सकती है। वहीं कांग्रेस गठबंधन के तहत आरएलपी के नारायण बेनीवाल या कनिका बेनीवाल को टिकट दे सकती है। वहीं दौसा लोकसभा क्षेत्र से मुरारीलाल मीणा चुनाव जीतकर सांसद बने, जिसके बाद दौसा विधानसभा क्षेत्र से कांग्रेस नरेश मीणा या गजराज खटाना को टिकट दे सकती है। तो वहीं भाजपा शंकर शर्मा या किसी मीणा कैंडिडेट को मैदान में उतार सकती है। अगर बात करें झुंझुनू की, तो झुंझुनू से लोकसभा में कांग्रेस विधायक बृजेंद्र ओला के सांसद बनने के बाद झुंझुनू विधानसभा सीट खाली हो गई है। अब इसी विधानसभा सीट से बीजेपी राजेंद्र भंबू, बबलू चौधरी या फिर भाजपा के वरिष्ठ नेता सतीश पूनिया को टिकट दे सकती है। तो वहीं कांग्रेस से एमडी चौबदार प्रत्याशी हो सकते हैं। और बांसवाड़ा लोकसभा क्षेत्र से विधायक राजकुमार रोत के सांसद बनने के बाद चौरासी विधानसभा सीट खाली हो गई है। इस विधानसभा सीट पर कांग्रेस नेतृत्व वाले इंडिया गठबंधन के साथ भारत आदिवासी पार्टी से कांतिलाल रोत या मोहनलाल रोत या फिर कांग्रेस से ताराचंद भगोरा मैदान में होंगे, तो बीजेपी से सुशील कटारा को टिकट मिल सकता है। तो वहीं माना जा रहा है कि भाजपा महेंद्रजीत मालविया को फिर चुनाव लड़वा सकती है। राजस्थान उपचुनाव में कांग्रेस पक्ष में हो या विपक्ष में हमेशा मजबूत रही है। ऐसे में इस बार भी इन पाँच सीटों पर कांग्रेस खेमा मजबूत नजर आ रहा है। आंकड़ों की बात करें तो पिछले 10 सालों में विधानसभा की 20 और लोकसभा की दो सीटों पर उपचुनाव हुए। दो लोकसभा सहित 14 विधानसभा सीटों पर कांग्रेस ने जीत दर्ज की, जबकि भाजपा ने चार, राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी ने एक और भारत आदिवासी पार्टी ने भी एक सीट पर जीत दर्ज की। ऐसी तमाम खबरों के लिए देखते रहिए The Nagari News. शुक्रिया।